बिहार में एनडीए ने राज्यसभा के अपने तीनों उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। JDU अपने कोटे से राज्यसभा के उपसभापति Harivansh और बिहार सरकार के पूर्व मंत्री Ramnath thakur को प्रत्याशी बनाया है। वहीं भाजपा ने पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर सीपी ठाकुर के बेटे vivek thakur को मौका दिया है। शुक्रवार यानी 13 मार्च राज्यसभा सदस्य के चुनाव के लिए नामांकन की अंतिम तिथि है। बिहार में राज्यसभा चुनाव के लिए BJP के साथ साथ राष्ट्रीय जनता दल ने भी भूमिहार नेता को अपना कैंडिडेट बनाया है। BJP ने सीपी ठाकुर के बेटे vivek thakur पर दांव खेला है। सबसे चौंकाने वाला नाम आरजेडी की तरफ से है। पार्टी ने भूमिहार समुदाय से आने वाले अमरेन्द्र धारी सिंह को उम्मीदवार घोषित किया है। बिहार की सियासत में भूमिहार समुदाय को आरजेडी का विरोधी माना जाता रहा है। बता दें कि राज्यसभा सीट के नामांकन की आखिरी तारीख से ठीक एक दिन पहले राजद ने पार्टी कार्यालय में प्रेस वार्ता आयोजित कर इसकी घोषणा की है। पहले से प्रेमचंद गुप्ता के साथ फैजल अली का नाम सामने आ रहा था, बस उनके नाम पर मोहर लगनी थी, लेकिन अंतिम समय में फैजल अली का पत्ता कट गया और राजद ने उनकी जगह अमरेन्द्र धारी सिंह को राज्यसभा भेजने का फैसला लिया। कहा जा रहा है कि राजद के इस फैसले के पीछे lalu yadav की भूमिका के साथ साथ जातिगत समीकरण साधने की कोशिश भी हो सकती है, क्योंकि अमरेन्द्र धारी सिंह अगड़ी जाति से आते हैं और बड़े व्यवसायी हैं। ये भी कहा जा रहा है कि अमरेन्द्र धारी सिंह सामाजिक कार्यकर्ता हैं। अमरेन्द्र धारी सिंह का नाम आगे लाकर राजद ने फिलहाल सभी को चौंका दिया है। बता दें कि लालू परिवार के करीबी प्रेमचंद गुप्ता मनमोहन सिंह की सरकार में मंत्री भी रहे हैं। इससे पहले राज्यसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले कांग्रेस ने एक सीट पर अपना दावा किया था। बिहार कांग्रेस के प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल ने लालू प्रसाद यादव की अगुवाई वाली राष्ट्रीय जनता दल के नाम खुली चिट्ठी लिखी थी। इस पत्र में उन्होंने आरजेडी राज्यसभा की एक सीट कांग्रेस को देने का वादा याद दिलाया था, जो उन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबके सामने किया था। लेकिन राजद ने अभी राज्यसभा की सीटों के लिए डील कर ली है और विधानसभा चुनाव में कांग्रेस से सीटों पर समझौता करने की बात कही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।